जय हिंद फ्रेंड्स। तो आज हम आपको बताने वाले हैं कैसे आप लोग Kanpur University BA BSc BCom BEd या किसी भी सब्जेक्ट में हो आप लोगों का बैक पेपर लगा था और आपने बैक पेपर का एग्ज़ाम दिया था। अब आप लोगों को रिजल्ट चेक करने में प्रॉब्लम आ रही है कि बीए बीएससी बीकॉम का बैक पेपर का रिजल्ट कैसे चेक करें। किसी भी ईयर का हो, किसी भी वक्त का हो, आप लोग रिजल्ट चेक कर पाएंगे। आज की इस वीडियो में पूरा प्रोसेस हम दिखाने वाले हैं कानपुर यूनिवर्सिटी के बैक पेपर का रिजल्ट आप लोगों को कैसे चेक करना है। उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए जिससे आने वाली वीडियो नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो यहाँ पर चलते हैं। सबसे पहले आ जाना है आपको अपने गूगल क्रोम पर आ जाना है या गूगल पर आ जाना है। यहाँ पर आपको सर्च करना है, जो हम आपको बताते वही आप सर्च करिएगा, CSJMU Kanpur University. क्या आपको सर्च करना है? CSJMU BA BSc result 2024 और पीछे आपको लिख देना है Hindustan Knowledge. क्या लिख देना है? Hindustan Knowledge आपको लिख देना है। ऐसे ही आप लोग बिल्कुल लिखेंगे तो आपको रिजल्ट आप लोग चेक कर पाएंगे। इतना आपको लिख के सर्च कर देना है। तो जैसे आप लोग सर्च कर देंगे CSJMU BA BSc result 2024 Hindustan Knowledge, तो सबसे ऊपर आपको देखने को मिलेगी, देखिए यहाँ पर आपको लिंक देखने को मिलेगी CSJMU Kanpur University BSc BA BCom first semester result 2024। आप लोग फर्स्ट सेमेस्टर का बैक पेपर दिए हो या थर्ड सेमेस्टर का बैक पेपर दिए हों, उससे आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। आपको इस लिंक पर ही क्लिक करना है। तो जैसे आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन होकर आ जाएगा। तो आपको ऊपर स्क्रॉल करते हुए जाना है। यहाँ पर आपको रिज़ल्ट को लेकर सभी जानकारी मिल जाएगी। अगर आप लोगों ने अभी अपना वैसा रिज़ल्ट नहीं चेक किया है तो यहाँ से आप लोग C S D first semester result और डाउनलोड लिंक, यहाँ पर दो लिंक से आप लोग अपना जो रिज़ल्ट है चेक कर सकते हैं, किसी भी सेमेस्टर का हो, किसी भी ईयर का हो। तो आप लोग ने चेक नहीं किया है तो आप लोग इस पर जाके चेक कर सकते हैं। हम लोग बैक पेपर का चेक करने वाले हैं। तो यहाँ पर देखिए आपको एक लिंक देखने को मिलेगी, CSJMU Kanpur University back paper result download link. तो इस लिंक पर आपको आ जाना है। यहाँ पर आपको क्लिक here का बटन दिख रहा होगा, क्या है? क्लिक here का बटन। तो आपको क्लिक here के बटन पर सिंपली सी क्लिक कर देना है। तो जैसे आप लोग क्लिक here के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने आ जाएगा student back paper marks स्टेटमेंट। तो यहाँ पर सेशन आपने जैसे 2023-24 दिया था, कैटेगरी आपको सिलेक्ट कर लेनी है, बैक पेपर, सिलेक्ट कोर्स, यहाँ पर आपको कोर्स सिलेक्ट कर लेना है। अगर आप लोग बीए में हैं तो BA arts humanities and social science आपको सिलेक्ट करना है। तो हम हैं बैचलर ऑफ साइंस में, तो हम लोग बैचलर ऑफ साइंस चूज़ करेंगे। तो यहाँ पर जैसे यहाँ पर आ चुका है बैचलर ऑफ साइंस। तो यहाँ पर कुछ छात्रों का जो डाउट रहता है कि बीए में क्या करें, तो बीए में आप लोगों को BA arts humanities and social sciences करना है, ये ध्यान रखेंगे। तो हम लोग बैचलर ऑफ साइंस कर लेंगे। इसके बाद सेमेस्टर आपको चूज़ कर लेना है, फर्स्ट सेमेस्टर या आपका थर्ड सेमेस्टर है, तो यहाँ पर फर्स्ट सेमेस्टर कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको अपना रोल नंबर चूज़ करना है। क्या करना है, यहाँ पर आपको अपना रोल नंबर चूज़ करना है, जो आपका रोल नंबर हो वो यहाँ पर आपको डाल देना है। जो आपकी फर्स्ट सेमेस्टर में हुआ, सेकंड सेमेस्टर में रोल नंबर आपका सेम रहता है, तो यहाँ से आपको रोल नंबर डाल देना है। इसके बाद यहाँ से आपको डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट कर लेनी है। क्या करनी है, डेट ऑफ बर्थ आपको सिलेक्ट कर लेनी है। तो यहाँ पर हम लोग डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ से आपको ईयर पर क्लिक करना है तो आपके सारे ईयर्स खुल के आ जाएंगे। इसके बाद आपको क्या करना है, इसके बाद आपको यहाँ पर अपना ईयर हो गया है, अब आपको मंथ सेलेक्ट करना है। तो मंथ जैसे आपका चौथा मंथ है तो आप अप्रैल कर लेंगे और यहाँ से डेट कर लेंगे, तो यहाँ से हम लोग कर लेंगे, तो ये हमारा हो जाएगा डीओबी सेलेक्ट। इसके बाद यहाँ पर आपको रोल नंबर डालना है, तो हम रोल नंबर डाल के आपको व्यू रिजल्ट पर क्लिक करना है। तो हम रोल नंबर डाल के व्यू रिजल्ट पर क्लिक करते हैं। तो यहाँ पर जैसे आप लोग व्यू रिजल्ट पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ही कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन होकर आ जाएगा। तो यहाँ पर सेशन आपको ट्वेंटी दो हज़ार तेईस चौबीस देखने को, एग्जाम टाइप, बैक पेपर, यहाँ पर जितने सब्जेक्ट में आपको बैक पेपर लगा था उनका रिजल्ट आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे इनके 75 में 30, 75 में 60, 75 में 12 और 75 में 28 आए हुए हैं। तो इस प्रकार आप लोग जो है अपना बैक पेपर का रिजल्ट चेक कर पाएंगे। अगर आपको जानकारी पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, साथ में वीडियो को लाइक करिएगा, जिससे आने वाली वीडियो नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो यहाँ पर देखिए student back paper mark statement आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो इस प्रकार आप लोग जो अपना है रिजल्ट आसानी से चेक कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।